नमस्कार, आप देख रहे हैं SANSAR KRANTI NEWS और मैं हूं आपके साथ रामकिशन। Haryana की सियासत में हर दिन नया घटनाक्रम देखने को मिलता है। भाजपा और जेजेपी के गठबंधन में तकरार की खबरें तो लगातार आ ही रही है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के जो नए प्रभारी बनाए गए हैं बाबरिया, वो हाल ही में Haryana के दौरे पर आए और जिस तरीके से कुमारी सैलजा से लेकर रणदीप सुरजेवाला और दीपेंद्र हुड्डा समेत तमाम गुटों की गुटबाजी साफ तौर पर देखी गई, जो बीते आठ बरस में लगातार Haryana कांग्रेस में देखी जाती रही है। लेकिन भाजपा जो है 2024 के लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए एक ठोस रणनीति पर काम कर रही है। खासतौर पर हर सांसद का एक रिपोर्ट कार्ड बनाया जा रहा है, कैसे वो लोगों से मिलते हैं, पब्लिक डीलिंग उनकी कैसी है, केंद्र सरकार की योजनाएं उनके इलाके में कितनी चल रही है, सांसद की अपने इलाके में कितनी लोकप्रियता है, उनका लोकप्रियता का ग्राफ कितना घटा है, जातिगत और तमाम समीकरणों का ख्याल रखा जा रहा है। पार्टी के आला नेता और पार्टी आला कमान तो सर्वे करवा ही रहा है, आरएसएस का सर्वे और तमाम जो प्राइवेट एजेंसियां जो सर्वे कर रहे हैं, लगातार निजी सर्वे, उन सब पर नजर बनाई है अब भाजपा के आला कमान ने। और इसके जरिए उनकी कोशिश ये है कि Haryana की 10 की 10 लोकसभा सीटें कैसे 2024 में जीती जाए और लोकसभा चुनाव में 10 सीटें जीतकर कैसे विधानसभा चुनाव भी जीता जाए, क्योंकि Haryana में लोकसभा चुनाव के ठीक बाद विधानसभा चुनाव होना है। ऐसे में भाजपा आला कमान ने पूरी तरीके से कमर कस ली है। हर एक सीट का, हर एक सांसद का बारीकी से मूल्यांकन किया जा रहा है और दो जो सांसद हैं उनकी भावभंगिमा, उनके तेवर कुछ बदले बदले नजर आ रहे हैं। और ये जो है इन दिनों Haryana की सियासत में चर्चा का विषय बना हुआ है कि लगातार जो Haryana के कुछ सांसद हैं उनकी जो भावभंगिमा है वो बदली बदली क्यों है। तो Haryana के जिन दो सांसदों के तेवर बदले हैं उनमें एक तो रोहतक के सांसद हैं डॉक्टर अरविंद शर्मा और दूसरे जो हैं हिसार के सांसद बृजेंद्र सिंह। बृजेंद्र सिंह सरकार की नीतियों पर खुलकर बोलते हैं। उनके पिता और पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी वीरेंद्र सिंह भाजपा सरकार के कई फैसलों पर सार्वजनिक तौर पर सवाल खड़े कर चुके हैं। बीते दौर में भी हमने देखा कि जो डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला और चौधरी बीरेंद्र सिंह के बीच जिस प्रकार की तकरार हुई है, ऐसे में गठबंधन को लेकर भी तमाम सवाल खड़े हुए, खट्टर सरकार पर भी खतरा मंडराया और खासतौर पर उचाना की जो विधानसभा सीट है वहां पर जो चौधरी वीरेंद्र सिंह की पत्नी को चुनाव लड़ाने की बात जो प्रभारी विप्लव देव ने कही, प्रेमलता और दुष्यंत चौटाला जो मौजूदा वक्त में वहां के विधायक हैं, और ये भी लगातार जो है भाजपा के लिए खासतौर पर स्थानीय नेतृत्व और इसके साथ साथ आला कमान के लिए भी जो है नाक का सवाल बना हुआ है। तो ये तमाम जो बातें हैं वो कहीं ना कहीं जो है उनका ग्राफ को कमज़ोर कर रही है और इसके चलते जो है नए चेहरों की तलाश की जा रही है इस इलाके में। तो ये दो लोकसभा सीटें हैं। रोहतक के जो सांसद हैं डॉक्टर अरविंद शर्मा, उनको केंद्र में मंत्री बनने की उम्मीद थी जो अब तक पूरी नहीं हुई है और इसको लेकर वो काफ़ी अनफिट नजर आ रहे हैं और ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि उन्हें किसी दूसरे लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़वाया जा सकता है। तो ये तमाम जो खबरें हैं वो लगातार आ रही है, क्योंकि अरविंद शर्मा का जो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से भी छत्तीस का आंकड़ा है और ये जो तमाम जो स्थितियां हैं वो Haryana में लगातार बन रही है, बदल रही है और यही वजह है कि आगामी लोकसभा चुनाव से पहले भाजपा तमाम तरीके से बारीकी से विश्लेषण कर रही है। हर एक सीट पर हर एक सांसद का पूरा मूल्यांकन किया जा रहा है और इसके बाद तय हो जाएगा कि 10 लोकसभा सीटें जो Haryana की है वहां कैसे एक बार फिर भाजपा फतेह पाने के लिए एक नई और ठोस रणनीति के साथ मैदान में उतरेगी। देखना दिलचस्प हो जाएगा, क्या जेजेपी और भाजपा का गठबंधन लोकसभा चुनाव में बरकरार रहेगा या फिर गठबंधन टूट जाएगा। क्या जो मौजूदा वक्त में सांसद हैं उन्हीं को फिर से मौका दिया जाएगा या नए चेहरों के जरिए भाजपा एक बार फिर चुनावी मैदान में उतरेगी, ये तो चुनाव के वक्त ही पता लगेगा। लेकिन कयासों का बाजार Haryana की राजनीति में इन दिनों बहुत तेज है। नमस्कार।